नमस्कार आप देख रहे हैं प्रैम ट्रीवे और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान उस्मानी चलिए रुख करते हैं पच्छतर जिलो की पच्छतर बड़ी खबरों के ओर राषधानी से संसनी केज वारदात आई सामने जियामो पेट्रोल पम के पास से हुआ युफ्ती का फारण देर रात हयात होटेल से एयरपोर्ट के रे निकली थी युफ्ती भाईने की भाई की गोली मार कर हत्या हत्या की वार्दात को अंजाम देने के बाद में किया सरेंडर आरोपी के बताहि हुए अस्थान पर ठाना प्रभारी फोर्स के साथ पहुचे 12 बंगी के रामनगर थाने में लगतार हो रही चोरिया बहुमतपुर थाना कुतवाली शेत्र में पुलिस कर रही जाच लगतार दो थानों में हो रही चोरिया कानपुर में हिंसा क्या रोपी और अपराधी कल्लू कातल के भाई का वीडिय हुआ वायरल बजरिया थाने की सरकारी जीप पर बैट कर दबंगाई दिखाते हुए वीडियो आया सामने सपय मेल सी स्वामिपिसाद मौर को हाईकॉट से मिली रहा थ हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ टिपड़ी मामने में रहा था हाईकॉट मौर के खिलाफ चल रहा मुकदमा किया खारिज बाजार में मारपीट का वीडियो हुआ वैरल दो लोगों की मारपीट से रोट पर लगा जौम घटना स्थल से चंद कदम की दूरी पर है पोलिस चौकी सिधार नगर में खारा बनाते समय एक घर में लगी आग आग लगने से घर में रखा सामान जल का राग ग्रामीडों के मदद से आग पर पाए गया काबू अयुद्या के राम मंदिन में उकेरी जौएगी देवी देवताओं के आकरितिया 36,000 देवी देवताओं के आकरितिया 166 स्थम्भू और दीवारों पर आकरितियों का हो चित्रण बदमाशों के होस्ते बुलंद बदमाशों ने कट्टा लगा कर युआ के साथ की लूट-लूट के बाद मौके से फरार हुए बदमाश संदिक्द परिसिती में खेत में मिला महला का शव सुभा अपने खेत की रखवाली करने गई थी महला महला के शरीर और चेरे पर चोट के निशान अवैध हुकाबार पर सरकार का शिकन जो अवैध हुकाबार चलाने पर होगी तीन साल की जेल सिगरेट तंबाक उतपाद एक्ट में किया गया संचोधन निकाच नाव की समीक्षा के बाद बियस्वी में बड़ा बदलाव चार मंडलों पर कोडिनेटर रखने की विवस्ता की गई खत्म चार की जगा तीन कोडिनेटर रखने की विवस्ता इनामी शायस्ता परवीन पर दर्ज होगा गैंग्स्टर का मुकदमा आती क्यामत की पत्नी पर गैंग्स्टर एक्ट करने की तयारी में पुलिस गैंग्स्टर मुकदमा दर्ज होने के बाद कुर्खोगी सब्सक्राइब कौशांबी में स्कूल से घर लोट रही छातरा से दुषकब्न गटने के बाद अलाके में मचो हड़कंप मामले की जाँश परताल में जोटे पलिस 27 जिलों में बारिश को अलर्ट आंधी चुलने के भी आसार कर 9 जिलों में हुई बारिश पाँच दिन ऐसा ही रहेगा मौसम रोडवेस बस ट्रक में घुसी पंद्रोग हैल हर दोई से दिली जौते समय बरेली में हाथसा यात्री बोले रात में हाई स्पीड में चला रहा था ज्राइवर कौतम बुद्नगर के जिवर में मा बाप को मारने वाले बेटे पोते पर अफ़ा यार प्रोपर्टी के लिए करता था मार पीट मा का अगला भी दबाये था लकनों में ट्रॉक में घुसी कार चार की मौत शादी समारों से लोट रहा था परिवार कार को काट कर शवो को निकाला गया बिगापूर में ट्रॉली के नीचे दबने से युवक की मौत वेल्डिंग करते समय आचाना खड़ गया था जैक पर इजलो कर रो रोकर बुरा हाल 12 बंकी में ग्रामीडों ने संदिक्दों को बनाया बंदक राजस्थानी लोगों के पास लाखों के नगदी के साथ कैश परामत सारंपुल में सुहागिनों ने पती की दिरगायों के लिए रखा वत वरत साविट्री की पूझवा कर महलाओने की सुरक्षा समरिधी की कामना यूपे में आईएस के हुए ट्रांसफर राजभाल के अपर मुक्सचिव बने सुधीर बोबडे दो कमिशनल और तीन जिलो के डियमबर ले फतेपुर में रितायड पी डेवलुटी कर्मी की ट्रेन से कट कर मौत घर से खेज जाते समय हाथ साथ दिमागी संत्रलन ठीक नहीं था सितापुर में तेज रफतार कार ट्रेक्टो ट्रॉली से टकराई पती पतनी समेथ चार लोग घाय लखनव से मेर ज़ा रहा था बरिवार सद्धार तकर में अस्पी लिली परेट की सलामी बलबा ड्रिल का कराया भ्यास पुलिस वर्ल को दंगायू से निपटने के सिखाय तरीके अयुध्या में रामपत निर्मार के चलते लोगों की बढ़ी मुश्किले पानी बिजली के आपूर्ती और दूर संच्वार की सेवाए था बाकपत में मुलिस के हथे चोड़ा दस हजार काई नामी चेकिंग अभियान के दौरान पकड़ा किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के फुराक में था आस्ते सरकारी स्कूलों में गर्मी का अफकास 27 दिन के अफकास के बाद 16 जून को खुलेंगे परिशदी अविद्याले बांदा में करंड की चपेट में आकर किशोरी की मौत मोबाइल चार्जिंग में लगाते समय लगा करंड किशोरी की इसी साल पास की थी हाइ स्कूल की परिक्ش Policy लखनौव में बधाल सरकारी अस्पताल बलरामपुर अस्पताल में लही मिला हिलाज अम्बुलंस में गरीब हालत में लाई गए बुज़ुर्ग की मौत आगरा की गाव बरारा में बम की सुचना से हड़कम पोलिस ने दो धाई घंटे की जाज शेक यूअफ को कॉल करने के शक में पकड़ा आगरा में गर्मी ने फिर दिखाए तेवर 42 डिग्री पहुचे का ताप मान हीट वेव से बचने को स्वाव स्विभाग क्यालर सीधापुर में ससुरालियों ने महिला को बहरायमी से पीटा खाना बनाते में देर होने पर आगबबूले हुए पती सईध च्वार के खलाफ तहरीर राम मंदिर के भूतल के छट का 50% निर्मार पूरा परिक्रमापत के बाद अब गुड मंडप की छट बनाने पर जोड नोइड़ा में ससाइटी के गाड को दबंगो ने पीटा पार्किंग को लेकर महिला की गाड से हुई थी नोग जोग साथियों को बुला कर पिटवाया युवक ने की भाय की गोली मार कर हत्या आरोपी खुद थाने पहुचाओ बोला वैत संबंधों के चलते की है हत्या पुलस ने क्या गिरफ्तार फिरोजबाद में पुलस ने 99 आरोपियों की खोली हिस्ट्री शीट 400 अपरादी केगर चिन्रित लूट पार शराब तसकरी सहित का यारो इटावा में दबंगो ने दो युफकों के साथ की मार पीट भिंड के रहने बाले है यूवा को वर बिच के पास से बारात ले जाने की कर रहे थे तैयारी हरदोई में महीला ने फासी लगा कर दी जान डेर साल पहले पती ने भी लगाई थी फासी चार साल पहले हुआ था विवा हरदोई में रिहायशी इलाके में गुरुशी फर्म में जराई गई पर आली भयांकर धुए के कारण लोगों का निकलना मुश्किल दम कलने बुझाया कासिवाबाद में SDM ने कोटे की दुकान करकिया निरीक्षन घर्टॉली के साथ राशन अधिक मिलने पर सील हुई दुकान गुंडम इस सिक्षक हत्यकान की आरोपी पर रासूका की कारवाई सिक्षक की बहन से मिलने के लिये की गई थी निर्मम हत्याद जन्वरी से जेल में है आरोपी हर दोई में चार युवक गर्रा नदी में डूबे दो कोकिसान ने बचवाया दोलापता का लश्यात्रा में शामिल होने गए थे आगरा गिजला स्पताल में बढ़े डाइरिया के मरीज बुखार और पेट दर्ड से परिशान पिछले तीन दिन में टूटा छे महीने का रिकॉर्ड मोदी नगर में ग्रामीडों ने देखा तेंदुए जैसा जानवर घंटों की जार्च के बाद वन्रिभाग को तेंदुए के होने का सुराग नहीं है बेसी के चात्रा पर युवक ने फेका जोलनशील पदार्थ युफ्ति की तहरीर पर चार लोगों पर मुकदमा दर्च पुलस कर रही मामने की जार्च अरूप शहर में श्रधालू ने लगाई गंगा में आस्ता की डुप की पती की लंबी आयू के लिए सुहागिनों ने की बड़ सावित्री की पूजा कानपुर्दिहात में ज्वारी रहेगा गर्मी का सितम 23-25 माई के बीच हो सकती हलकी बारिश भदोई में टॉप टैन हिस्ट्री शीटर मुटभेड में गिरफतार पैर में गोली लगने से गायल हुआ आरोपी का इस जलों में दर्ज हमाम ने हमीरपुल में जेसीवी मशीन से हो रहा मन्रेगा का काम पलान को मजबूर हो रहे मचदूर जलादिकारी सहित मुख्यमंत्री से लिखित शिकारत मुझफर नगर्व में लापता ग्यारवी के चात्र का शववरामर टीचर की डाट से परिशान था बदोई का एक युवग पाकिस्तान में फसा मचली पकड़ने के दौरान पाकिस्तानी समुदरी सीमा में पहुंच गया था युवग परिजनों ने प्रिशासन से लगाई मदद की गुहार सिधापुर में किसान ने खेज जाकर खाया जहर घर वापस आते ही बिगडी हाला तेलाच के दौरान मत संबब में मा की तंबाकू की लतने ली बेटी की जान बैग में तंबाकू पकड़े जानने पर सिख्षिका ने टाटा और यह में पंच नंद क्रिकेट चांपेंशिप का आयोजन दसवे दिन क्वाटर फाइनल में माधोगण और बटपुरा की टीम ने हासल की जीत मुझफर नगर में पुलिस की गोली लगने से बदमाश हुआ घायल देर रात शामली रोट पर शातिर बदमाश से पुलिस की हुई थी मुटबेड अम्रोहा के छात्र ने नोईडा में छात्रा कुमारी गोली खुद को भी गोली माध कर उड़ाया दोनों की मौत घर का इकलौत अबेटा था बिजनोर में सूत और धागे की गोदाम में लगी भीशोन आग लाखों का सामान जल कर हुआ रात एटा पुलिस और गौत असकरों के बीच मुट भेड एक गौत असकर के प्यार में लगी गोली एक सिपाही भी गोली लगने से हुआ घाया मैंपर में युवा के साथ मारपीट का वीडियो वारल शराब के लिए रुपए नहीं देने पर आरोपियों ने लाथ घुसों से पीटा मुकदमा दर्ज घर से भाग रही प्रेमी जोड़े को घरवालों ने दबोशा युवा की छे माईने पहले हो चुकी है श्रादी पहली पत्नी ने थाने में क्या हंगामा रैप रिली में दो घरों में चोरी पीड़ता बोली पती के उप्रेशन के लिए पैसा निकलवा कर लाए थे चोर सब ले गए बाई के सामने आग लगाने वाली युवती की मौत मढ़ने से पहले भाजपा पार्शाद पती पर धमकाने का आरोप लगाया था लखनों में चल रहा था इलाच फिरोजबाद में पुरानी रंजिश के चलते दबंगो ने की फाइरिंग ग्राम प्रधान सहे तीन लोग वे गए अमेटिकर नगर में 42 सुपस्वास केंद्रों का होगा निर्माण दो लाग की आबादी को मिलेगा फाइदा 13 करोड से ज़ाद अकाएगा खर्च मौजल अस्पताल का एडी ने किया और चक निरीक शनक हामिया मिलने पर अधिकारियों को लगाई फटकार बोले सभी कम्यों को जल दूर करे सुल्तानपुर में बाइक बुलेरो को टकर माणने के बाद पल्टी ट्रक साथ घायल कुड़वार में बाइक सवार घायल गंपीर हलत में लखनव रह फट जलस्पताल में बनाए गया साउंड प्रूफ कमरा नुईडा में होगा बहरेपन का इलाज यहां लगाई जा रही ओडियोमेट्री मशीन सिधापुर में चलब पिश्वासन का बुल्डोजर पड़ाओ मार्केट में दुकानदारों ने किया था वैद कबजाज जाम की समस्यासे में लगा निजाथ कानपुर में महिला की गला घोट कर हत्या खेत की रखवाली करते समय बारदाद बेटे कारों पलस ने हटवा दी तहरीर से रेपवालिवार कानपुर में बीना लाइसेंस की चल रहा था दवा गोदाम ज्रग विभाग की टीम ने च्छाप एमारी कर पचास लाग की दवाया की जब हागरा में क्याबिन मंत्री के बेटे को बेच दिये नकली इंजेक्शन पुषपांजरी हॉस्पिटल में गर्ग मेडिकल स्टोर पर ड्रग भाग का छौपा पचछतर जिले की पचछतर बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने देएगे प्राइम टीवी के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार कर दो